जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? अच्छा, जो आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि इलेक्शन से पहले मैं हंड्रेड इंडेक्स के हवाले से एक ज़रूर वीडियो करूँगा। अगर आप लोगों को याद हो, मेरी एक पॉडकास्ट थी लईक भाई के साथ, जिसमें मैंने ये कहा था कि जनवरी तक मार्केट आपके बुलिश है टिल इलेक्शंस, और वैसे ही हुआ। अभी तक तो मार्केट बहुत अच्छी लग रही थी। इलेक्शंस और उसके क्या असर पड़ते हैं हमारे KSE-100 Index के ऊपर या पाकिस्तानी stockmarket में, आज उसका रिव्यू करते हैं। पहले हिस्टोरिकली जाके देखेंगे कि लास्ट थ्री टाइम्स इलेक्शंस में जो भी रिज़ल्ट्स आए हमारी मार्केट के लिए कैसे वो रहे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं 2018 के इलेक्शंस की, जो 25 जुलाई को हुए थे गालिबन। यहाँ पे मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और इधर जाके देखते हैं कि उस पर उसके बाद क्या मार्केट ने कैसे परफॉर्म किया था। यहाँ पे ये देखिएगा कि इंडेक्स आपका ट्वेंटी फोर्थ जुलाई को बुलिश क्लोज़ हुआ था 41,316 पे, बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। जैसे ही इलेक्शंस के रिज़ल्ट आए, मार्केट गैप अप ओपन हुई और उसके बाद स्ट्रेट मार्केट ने अगले दो तीन दिन तक पाँच परसेंट की गेंस दी और उसके बाद फिर टूट गई। इसका ये मतलब है कि इलेक्शंस के बाद जो भी रिज़ल्ट्स आते हैं, पॉलिटिकल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाती है तो इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। यहाँ पे हमने देखा 2018 में दो मार्केट बहुत बड़े बेयरिश ट्रेंड में थी, सारा बेयरिश ट्रेंड चलता हुआ आ रहा था, लेकिन एक अपसाइड देखने को मिली। उससे पहले फिर जो इलेक्शंस हमारे 2013 मई में हुए थे, उसको देखते हैं, उसके क्या आउटकम थी, इंडेक्स हमारा किस तरीके से उसके बाद परफॉर्म किया। इलेक्शंस हुए आपके जो मई में हुए थे, जिस दिन मार्केट क्लोज़ हुई 19,950 के करीब थी, और उसके बाद हमने देखा जैसे ही इलेक्शंस के बाद मार्केट ओपन हुई, मार्केट बहुत अच्छे बुलिश मोमेंटम से ओपन हुई और उसके बाद हमने ये देखा कि कुछ दिन तक मार्केट रैली में रही और अप टू फोर्टीन परसेंट गेन्स हमें इलेक्शंस के बाद देखने को मिले। और उसके बाद फिर मार्केट ने यहाँ पे एक बेयरिश डाइवर्जेंस बनाई, करेक्शन हुई, साइडवेज हुई और उसके बाद मार्केट ने वहाँ से रैली करना शुरू किए थे और उसके बाद इतनी अच्छी परफॉर्म की थी कि मार्केट ऑल टाइम हाइस पे भी गई थी। सो ट्वेंटी थर्टीन के इलेक्शंस के बाद यहाँ से हम ये कंक्लूड करते हैं कि इलेक्शंस के फ़ौरन बाद मार्केट बुलिश हो जाती है। एक और केस स्टडी देखते हैं, टू थाउजेंड एट में मई फेब में इलेक्शन जो हुए थे उसको भी देख लेते हैं। एटीन फेब को इलेक्शंस हुए थे और इसमें भी यहाँ पे मार्केट आपकी अगेन इलेक्शन से एक दिन पहले बुलिश क्लोज़ हुई थी। बुलिश के लिए क्लोज़ होने के बाद जैसे इलेक्शंस के आए अगले दिन बहुत बड़ी ज़बरदस्त बुलिश कैंडल देखने को मिली, बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली और उसके बाद कुछ दिन तक मार्केट रैली करती रही और मार्केट ने जाके तकरीबन टेन परसेंट के गेन्स दिखाए इलेक्शंस के फ़ौरन बाद। आ, उसके बाद अगेन डाइवर्जेंस बनी, बेयरिश डाइवर्जेंस बनी और फिर मार्केट क्रैश कर गई। आ, अगर मैं इन तीनों इलेक्शंस के केसेस को देखूं, इस हिस्टोरिकल डेटा को जाके देखूं और इसको एनालिसिस करें इसके ऊपर, तो तीनों इलेक्शंस के बाद मार्केट ने एक अपसाइड मोमेंटम दिखाई और बहुत अच्छी दिखाई, मिनिमम फाइव परसेंट बेयरिश ट्रेंड में भी और मैक्स आपकी फोर्टीन परसेंट हुआ, फिर टेन परसेंट भी देखने को मिला। सो, अगर हम करंट सिनेरियो पे जाएं और इस टाइम अगर मार्केट को देखें, मार्केट में कोई ऐसा बेरिश डाइवर्जेंस नहीं है जो पिछले हमें 2008 और 13 को देखने को मिली थी। मार्केट करेक्ट हुई थी और उसके बाद बढ़ी थी। टेन परसेंट की करेक्शंस, टेन परसेंट की रैली के बाद की करेक्शंस की बात कर रहा हूँ। उन दोनों केसेस में मार्केट बहुत अच्छी परफॉर्म की थी। जो बेरिश ट्रेंड था उसमें पाँच परसेंट का रहा था। राइट now index में कोई ऐसी बेरिश डाइवर्जेंस देखने को नहीं मिल रही। हायर लो अभी तक सस्टेन कर रहा है, दो इसने अभी तक नया हायर हाई नहीं लगाया, लेकिन यहाँ पे एक मोमेंटम स्टिल नज़र आ रहा है कि ये इतनी बड़ी अपसाइड बुलिश मोमेंटम के बाद मार्केट इतनी ईजीली नहीं ब्रेक करती। तो हम यही यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं कि बेरिश डाइवर्जेंस नहीं है, आपके हायर लो सस्टेन हो रहा है, तो कम अज़ कम वर्स्ट केस सिनेरियो फाइव परसेंट आपका जो ये रेजिस्टेंस के ऊपर ही आता है सिक्सटी सेवन थाउजेंड के ऊपर, करंट इंडेक्स है सिक्सटी थ्री थाउजेंड नाइन फिफ्टी से। अगर इसकी फाइव परसेंट कैलकुलेट करें worst case scenario after elections तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड को जाके टेस्ट कर सकता है। और अगर यही मोमेंटम यहाँ पे कैरी रहा तो आपके टेन परसेंट या ऑल टाइम हाइज भी लग सकते हैं इसके बाद। सो, अभी तक इसका ये मतलब है कि आज आप आ, है सेवन्थ ऑफ फेब, आज आप शॉपिंग करके जाएं, इसका ये मतलब है आप बाइंग करके जाएंगे। आ, अगर आप जो भी स्टॉक्स बाय करते हैं और आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेड लेते हैं, लेट्स से आप नाइन फेब को वापस आते हैं, मार्केट ओपन होती है, मार्केट इंशाल्लाह पॉजिटिव ही ओपन होगी, तो आप लोग एक शॉर्ट शॉर्ट टर्म ट्रेड करके प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और अगर आप लोग सिक्सटी सेवन को आए कर रहे हैं, ये भी आसान से फ़िलहाल टारगेट्स लग रहे हैं। सो, अब अगला बहुत बड़ा सवाल आप लोगों का ये होगा कि यार तुम इंडेक्स तो बता के चले गए हो। सो, जो लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं वो आज का दिन है उनके लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, मिनिमम फाइव परसेंट और मैक्स टेन परसेंट की गेंस के टारगेट रख के। और अगर जो स्टॉक्स में ख़ुद से जाके बाइंग करना चाहते हैं तो आ, कुछ स्टॉक्स में रिकमेंड कर देता हूँ। ये लिस्ट है सारी जिसमें आपका P I A, O G D C, P P L, P R L, Attock refinery, treat synergy, airlink, पेल, एफ सी सी एल, ये सब बुलिश ट्रेंड में कंटिन्यू कर रहे हैं। और अगर आप लोग अपने स्टॉप लॉसेस को डिफ़ाइन करके इस पर ट्रेड लेते हैं तो मुझे लगता है कि एक अच्छे प्रॉफिट्स इसके ऊपर आप लोग ले सकते हैं, मिनिमम फोर टू फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट की गेंस स्टॉक्स के ऊपर। सो ये आ, आप लोगों के लिए एक शॉर्ट वीडियो थी जिसमें आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट थी कि हंड्रेड इंडेक्स का एक आउटलुक दे दो, और चूँकि मेरा प्रॉमिस था इलेक्शंस से पहले पहले ज़रूर एक वीडियो करने का, वो मैं कर रहा हूँ अभी तक। फ़िलहाल इंडेक्स को देखते हुए अगेन यही लग रहा है कि अभी इसका टॉप नहीं है। यही सब कुछ एनालिसिस अगर आपको सीखनी है, रजिस्ट्रेशन ओपन है हमारी ट्रेनिंग्स की जो मैं करा रहा हूँ technical analysis master class two point O, आप यहाँ पे जाके Sarmaaya डॉट पी के की ट्रेनिंग्स पे जाके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं अपकमिंग ट्रेनिंग के लिए। सो, इंशाल्लाह उम्मीद है मुझे एक वीडियो और करूँगा जल्दी इसी हफ्ते में और कुछ अच्छे पॉजिटिव प्रॉफिट्स के साथ। सो, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। Thank you very much.